हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है अच्छे ही होंगे। तो आइए, हम लोग ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज़ पढ़ रहे थे, सबको पता है, क्लियर है सबके लिए। ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज़ में हम लोगों ने एलर्जी तक पढ़ लिया था। मैं सोचता हूँ एलर्जी के बारे में हम लोग थोड़ा सा रिवीजन कर लेते हैं कि मैंने आपको बताया था कि एलर्जी क्या है, किस तरीके का प्रोसेस हो रहा था। मतलब आप किसी अनजान जगह पे गए, वहाँ पर आपको अचानक छींक हो रही है, वाटरी आइज हो रही है, इस तरीके से कई लक्षण आ रहे हैं और जैसे ही आप वहाँ से दूर होते हैं तैसे ही वो सारे लक्षण, सारे सिम्टम्स डिसअपियर हो जाते हैं। तो ये चीज़ हमने आपको बताया कि ये चीज़ें एलर्जी में आती हैं। उसके बाद एलर्जी में किस तरीके की एंटीबॉडी जो है वो एलर्जी को प्रोड्यूस करती हैं, ये चीज़ें मैंने आपको बताई थी। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी आपको बताया था कि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या थी वो? आईजीई टाइप की एंटीबॉडी थी, ठीक है। और भी कुछ चीज़ें मैंने आपको बताया था। क्या बताया था मैंने आपको? आपको मैंने बताया था कि इसके लिए कौन से केमिकल जो है बॉडी, कौन से केमिकल रिलीज होते हैं जिसकी वजह से ये एलर्जी कॉज होती है। हिस्टामिन, सीरोटोनिन, इसके लिए हम लोग मेडिसिन वगैरह भी देते हैं, ड्रग्स जो भी देते हैं, एंटी हिस्टामिन देते हैं, एड्रीनलिन देते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी और अच्छे से क्लियर हो गई होंगी, आपने रिवीजन भी कर लिया होगा। और अगर नहीं किया है तो आप रिवीजन करें, आप एलर्जी को पढ़ें। मैं आपको बता दूं एक बार फिर से, जो लोग नए हैं चैनल पर, पिछले लेक्चर को जाकर देखें। यहाँ पर क्लास ट्वेल्थ की मैं जो है एनसीईआरटी बायोलॉजी को डिस्कस कर रहा हूँ और ये हमारा एट्थ चैप्टर है human health and disease. Allergy के टॉपिक तक हम लोग पढ़ चुके थे और आज हम लोग आए हैं अपना नया टॉपिक लेकर, ऑटो इम्यूनिटी। तो ऑटो इम्यूनिटी का मतलब क्या है? ऑटो का मतलब आप जानते होंगे, ऑटो शब्द आपने कई बार सुना होगा। ऑटो का मतलब होता होगा खुद से, मतलब स्टार्ट हो जाता, कोई कोई कहता नहीं है ऑटो स्टार्ट हो जाता है। हमारे पास एक इंजन है वो ऑटो स्टार्ट हो जाता है। बहुत सारी से आपने सुना होगा कि लाइट चली जाती, हमारा, हमारे यहाँ एक जनरेटर है वो ऑटो स्टार्ट हो जाता है, मतलब खुद से वो स्टार्ट हो रहा है, मतलब ऐसा ऑटो के बारे में आपने सुना होगा, ठीक। तो ऑटो इम्यूनिटी क्या चीज़ है? देखिए, हमारी बॉडी के पास एबिलिटी होती है कि वो फर्क कर ले, उसके पास एक एबिलिटी ये है कि वो फर्क कर सकती है कि कौन बॉडी सेल से, कौन हमारा खुद का सेल है, कौन बाहरी है। जैसे कि हमारे यहाँ पर जो सुरक्षा एजेंसियां हैं, जो हमारी आर्मी है, जिसको हम लोग हमारे देश की जो सुरक्षा कर रहे हैं, बीएसएफ के लोग हैं, वो सब क्या करते हैं, वो इन्हीं चीज़ों को डिस्टिंग्विश करते हैं, कौन आतंकवादी है, कौन बाहरी है, कौन हमारे देश का व्यक्ति है। तो इसी तरीके से, जिस तरीके से आर्मी, बीएसएफ और कई हमारी सुरक्षा एजेंसियां जो लगी हुई हैं, जो डिस्टिंग्विश जिस तरीके से करती हैं कि कौन व्यक्ति बाहरी है, कौन व्यक्ति यहाँ का है, उसी तरीके से हमारी इम्यूनिटी भी है हमारी बॉडी सेल्स भी हैं, वो भी जानने का पूरा प्रयास करती हैं और जानने में सफल भी होती हैं कि कौन हमारे शरीर का है, कौन पैथोजन है, यानी कि कौन बाहर से आया है। आप लोग जानते होंगे, पैथोजन शब्द का नाम सुनते ही मैंने आपको पिछले लेक्चर में बताया था कि पैथोजन कौन होते हैं। डिजीज काजिंग एजेंट को हम लोग पैथोजन कहते हैं। इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं, कोई बहुत भारी बात मैं नहीं कर रहा हूँ, सारी बातें बिल्कुल व्यवहारिक हैं और आप लोग सब कुछ पढ़ चुके हैं। तो आइए अब आज हम लोग अपने नए लेक्चर पर हैं, तो बहुत ही मज़ेदार लेक्चर होने वाला है ऑटो इम्यूनिटी वाला। तो ऑटो इम्यूनिटी में मैंने आपको बताया कि हमारी बॉडी सेल्स जो होती हैं वो क्या करती हैं, कौन बाहर का है कौन अंदर का है, अपना है सब, मतलब कौन अपना कौन पराया, ये इस चीज़ का वो फ़र्क कर लेती हैं। जैसे कि हम भी कर लेते हैं हमारे घर में अभी देखिए कोई चीज़ कोई घटना होती है तो कोई अपना है तो हम बहुत तेज़ी से दौड़ते हैं, मतलब अपने और पराये में हम भी फ़र्क करते हैं, ऐसा आप देखते हैं। और भाई करना भी चाहिए, एक फर्क एक फर्ज भी बनता है। वैसे ये है कि सच को सच और गलत को गलत, ये चीज़ें तो अलग बात होती हैं, बाकी अपना पराया तो हर जगह पे चलता है। तो मैंने आपको बताया कि बॉडी सेल्स क्या करती हैं, कौन बाहर का है कौन अंदर का, ये चीज़ डिसाइड कर लेती हैं। लेकिन क्या होता है कि कभी-कभी जेनेटिक कारणों से, मतलब जेनेटिकली या और भी अन्य कारण हैं जिसकी वजह से हमारी बॉडी जो है, हमारा इम्यून सिस्टम जो है वो फर्क नहीं कर पाता है कि कौन अपना है कौन पराया है। तो जब वो उस पर अटैक करने लगता है, जैसे कि हमारा बॉडी, आप जानते होंगे कि इम्यूनिटी हमारी क्या होती है, मेमोरी बेस्ड इम्यूनिटी होती है हम लोगों के पास, ह्यूमंस के पास ज़्यादातर। तो जो मेमोरी बेस्ड इम्यूनिटी होती है वो क्या करती है, वो पैथोजन को मारती है। लेकिन क्या होता है कि कभी-कभी हमारी ये जो इम्यून सिस्टम की जो हमारी लिम्फोसाइट सेल हैं और भी जो सेल हैं वो ने, वो क्या करती हैं, वो इनको किल करने के चक्कर में पहचान नहीं पाती हैं कि कौन अपना है कौन पराया है, वो हमारी बॉडी की भी सेल को मारने लगती हैं। इससे क्या होता है, इससे डिजीज काज हो सकती है। अब बहुत, इससे बहुत भयानक भयानक बीमारियां हैं जो कि हमारे सोसाइटी में काफ़ी लोगों को होती हैं। जैसे कि आपने एक डिजीज के बारे में सुना भी होगा, यहाँ पर लिखा भी गया है कि Rheumatoid Arthritis, ठीक है, Rheumatoid Arthritis, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि autoimmune disease में बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए मैंने तीन पॉइंट आपको बताया यहाँ पर, मेमोरी बेस्ड एक्वायर्ड इम्यूनिटी, मैंने ये पॉइंट, तीन ही पॉइंट इसमें इंपॉर्टेंट है। ऑटो इम्यूनिटी वाले टॉपिक में तीन ही पॉइंट इंपॉर्टेंट है, और वो तीन पॉइंट में क्या है ये आप देख सकते हैं, मेमोरी बेस्ड एक्वायर्ड इम्यूनिटी। आप जानते ही हैं कि वर्टिब्रेट्स में तो होता ही है मेमोरी बेस्ड एक्वायर्ड इम्यूनिटी, मतलब हम कहीं से इम्यूनिटी एक्वायर कर रहे हैं उसी के आधार पर, मतलब हम, मैंने आपको बताया था मेमोरी क्या होता है, मेमोरी में पिछले लेक्चर में बता चुका हूँ, नहीं देखें आप पिछला लेक्चर जाके देखिए। मेमोरी का सिंपल सा मीनिंग है कि हमारी बॉडी जब किसी चीज़ को मतलब मार गिराती है, किसी पैथोजन को एक बार मार देती है तो उसको याद कर लेती है, मतलब जो सब्सिक्वेंट इनकाउंटर करती है, कई बार मार के गिरा देती है तो याद कर लेती है कि इस पैथोजन को जब ये पैथोजन फिर से आएगा तो मैं इसको छोड़ूंगा नहीं, मैं इसको छोड़ूंगी नहीं, मेरी सेल्स ऐसी होती हैं, ठीक। तो मैंने आपको बता दिया कि मेमोरी बेस्ड एक्वायर्ड। उसके बाद auto immune disease, auto immune disease में मैं आपको बता दूं, autoimmune disease वही डिजीजेज हैं जहां पर हमारी बॉडी सेल्स अपने और पराये में फर्क नहीं कर पाती हैं कि कौन अपनी सेल है और कौन सेल बाहर से आई है, कौन, कौन वायरस या बैक्टीरिया है या कौन अपना सेल है, वो खुद की ही सेल को मार गिराने लगती हैं, जिससे क्या होगा, हमारे शरीर का नुकसान होगा। जो जिस आर्गन का या जिसका भी जो है बॉडी सेल्स को मार रहा है वहां पर क्या होगा, वो आर्गन क्षतिग्रस्त हो जाएगा, जिसकी वजह से कई भयंकर भयंकर बीमारियां होती हैं इसकी वजह से, जिनमें सबसे इंपॉर्टेंट जो आपके एनसीईआरटी के इस पैराग्राफ में दिया गया है वो क्या है, Rheumatoid arthritis. ठीक है, ये हमारे सोसाइटी में कई लोगों को होता है, आपने देखा होगा कई लोगों को, आप अपनी आंखों से देखते होंगे, लेकिन थोड़ा फर्क करने में हो सकता है आप पहचान ना पा रहे हो किसी कारण से। उनकी हाथ की उंगलियां आप देखेंगे बिल्कुल ऐसे तिरछी हो जाती हैं, मतलब ये उंगलियां ऐसे हैं, ऐसे सीधी रह रही ना, इधर से ऐसे बेंट हो जाएंगी, ऐसे हो जाएंगी, ऐसे, या फिर ऐसे ऐसी हो जाएंगी, मतलब वो बिल्कुल काम करने लायक नहीं रह जाती हैं। कुछ ही दिनों में वो उंगलियां काम करना बिल्कुल बंद कर देती हैं। यहाँ यहाँ पर ये जो आप देख रहे हैं, यहाँ यहाँ पर उसमें गांठें पड़ने लगती हैं। और आपको मैं बता दूं इसका इलाज बिल्कुल एकदम नामुमकिन सा है, क्योंकि ये जब शुरू में तो है इसका इलाज, जब का मतलब शुरू के दिनों में, लेकिन ये क्या होता है कि हम लोग जान नहीं पाते हैं, जान नहीं पाते हैं क्या है। हमारी शिक्षा पद्धति में थोड़ा बहुत सुधार की आवश्यकता है, इसके लिए हमें भी जागरूक होना पड़ेगा, हमारी गवर्नमेंट्स को भी जागरूक होना पड़ेगा, और काफ़ी हद तक अब लोग हो भी रहे हैं, ऐसा नहीं है, लेकिन फिर भी अभी और ज़्यादा सुधार की संभावनाएं हैं और सुधार हो भी रहा है। तो क्या होता है कि हम लोग अभी आप देखते ही होंगे तबीयत खराब होने पर जल्दी मेडिकल चेकअप नहीं कराते हैं, ठीक है। जैसे कि आपने कई जोक्स सुने होंगे व्हाट्सएप के माध्यम से, और भी जो भी आप ट्विटर, फेसबुक जो भी आप चलाते हो, सोशल मीडिया चलाते हो, वैसे सोशल मीडिया से दूर रहना चाहिए, लेकिन इतना दूर नहीं रहना चाहिए, कुछ जानकारी रखनी चाहिए समाज के बारे में। तो क्या होता है, आपने जोक्स पढ़े होंगे कि अमेरिका में जब लोग मेडिकल टेस्ट कराते हैं, किसी चीज़ का जब चेकअप कराते हैं, ब्लड रिपोर्ट या कुछ भी अपनी जब चेकअप कराते हैं कि हमें क्या बीमारी है, तो जब वो लोग देखते हैं कि मुझे कोई बीमारी नहीं, उन्हें बड़ी खुशी होती है कि हमें कोई बीमारी नहीं। लेकिन हमारे इंडिया में क्या है कि अभी वो चेकअप कराएंगे और अगर कोई डिजीज नहीं निकली, डॉक्टर को पचास गाली देंगे, कहेंगे अरे मारो, हमारा पैसा बर्बाद करवा दिया, हमारा ई ससुरा ई बर्बाद करवा दिया, मतलब एकदम डॉक्टर के ऊपर यहाँ तक कि हम तो कहते हैं अगर पा जाए तो मारें भी उसको, लेकिन क्या करें, पहुँच नहीं पाते हैं और थोड़ा ओहदे का लिहाज करते हैं थोड़ा बहुत। हमारे यहाँ सभ्यता तो कूट कूट कर भरी ही है, ये तो आप जानते ही होंगे। तो सभ्य कितने हैं हम लोग वो तो आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं, सब जानते हैं कितने सभ्य हैं। तो चाहे वहाँ पहुँच नहीं पाते हैं या कोई भी कारण है, आप वो आप जानते होंगे जो कारण होगा कि क्या है। तो आप ऐसे देखते होंगे कि ये सारी घटनाएं हमारे समाज में। तो मैंने आपको बताया कि क्या Rheumatoid arthritis, तो ये होता है उंगलियां इस तरीके से ऐसे बेंट हो जाती हैं, टेढ़ी हो जाती हैं, काम करना बंद कर देता है हाथ वगैरह। तो इसका इलाज मैंने आपको बताया कि बहुत ही मुश्किल इलाज है, काफ़ी शुरुआतों के दिनों, शुरुआती दिनों में होता है, ऑपरेशन वगैरह इसके होते हैं, लेकिन अभी तक कुछ इस ऐसा, क्योंकि यार देखो जब हमारी बॉडी खुद नहीं सपोर्ट कर रही हमारा, जैसे जब हमारे अपने हमारे खिलाफ हो जाएंगे तो हम क्या कर पाएंगे, ये तो आप जानते ही हैं। अब अपने ही जब साथ नहीं दे रहे हैं तो हम कैसे लड़ सकते हैं किसी बीमारी से, किसी व्यक्ति से कैसे लड़ पाएंगे। तो ठीक है, मैं आता हूँ अब एनसीईआरटी को पढ़ लेता हूँ, रीडिंग मार लेता हूँ और इस टॉपिक को मैं ऑटो इम्यूनिटी नामक टॉपिक को ख़त्म करता हूँ। उसके बाद फिर यहीं तक आज रखेंगे इस लेक्चर को। मैं बहुत छोटा-छोटा लेक्चर में बना रहा हूँ जिसे आपको समझने में आसानी हो, मुझे समझाने में आसानी हो। तो बिल्कुल आइए, बात आपकी है, मैं तो एक दिन में चार चैप्टर खत्म कर दूं। अब बताइए, आठ छः छः घंटे यहीं लगातार यहीं बिस्किट खाते हुए पढ़ाता रहूं, ये ऐसी बात कोई नहीं, लेकिन आपको समझ में आना चाहिए, याद होना चाहिए। आइए, मेमोरी बेस्ड एक्वायर्ड इम्यूनिटी, आइए मैं लोग मैं पढ़ता हूँ, ठीक है। हाँ, तो हम लोग अब ऑटो इम्यूनिटी पढ़ रहे थे, तो आइए हम लोग रीडिंग मार लेते हैं, जो प्रॉब्लम होगी आप कमेंट में हमसे पूछ सकते हैं। तो आइए, memory based acquired immunity evolved in higher vertebrates. मैंने आपको बताया वर्टिब्रेट्स में, हायर वर्टिब्रेट्स में based on the ability of to differentiate foreign organisms. कुछ इसमें समझने लायक है नहीं, क्योंकि डिफरेंशिएट हमारा शरीर जो हमने को बताया कि हमारी इम्यूनिटी जो है, इम्यून जो हमारा इम्यून सिस्टम है वो डिस्टिंग्विश कर लेता है कि कौन अपना है कौन पराया है, ठीक है। From cells, from self cell, ठीक है। While we still do not understand the basis of this, two corollaries of this ability have to be understood. One, higher vertebrates can distinguish foreign molecules as well as foreign organisms. Most of experimental immunology deals with this aspect. Two, sometimes due to genetic and other unknown reasons. आपको मैंने बताया कि जेनेटिक या अदर अननोन रीजंस की वजह से क्या होता है, the body attack self cell, body जो क्या करने लगती है, सेल्फ सेल पर अटैक करने लगती है, ठीक है। This result in damage to the body. यह रिजल्ट क्या करता है, डैमेज कर देता है बॉडी, क्योंकि जब भाई अपने खुद के सेल्स को आप मार गिरा रहे हैं, आपका शरीर नहीं साथ दे रहा है, खुद के आदमी को आप मार रहे हैं, तो आप कितने दिन रह पाएंगे बताइए, किसी जगह पर हो आप कितने दिन समाज में टिक पाएंगे जब आप अपनों को नहीं बख्श रहे हैं तो, ठीक है।
This result to damage to the body, this is called autoimmune disease, इसी को ऑटो इम्यून डिजीज कहते हैं। ठीक, ऑटो इम्यून मतलब वही खुद के इम्यून सिस्टम से जो नुकसान हो रहा है वही ऑटो इम्यून डिजीज में आ रहा है। ठीक, rheumatoid arthritis which affects many people in our society, मतलब आप मैंने बताया कि आर्थराइटिस से बहुत सारे लोग जो है हमारी सोसाइटी में क्या होते हैं, ग्रसित होते हैं। Is an autoimmune disease, यह एक ऑटो इम्यून डिजीज है। मैं आपको और भी ऑटो इम्यून डिजीजेज के एग्जाम्पल सोचता हूँ कि बता ही दूँ, ठीक है, नहीं तो हो सकता है कि यहाँ पर कुछ लोग ये सोचें कि जो ऑटो इम्यून डिजीज है वो यही मतलब इतने ही होंगे। ठीक, तो मैं किस तरफ लिखूं ये बताइए आप। इधर थोड़ी जगह मुझे दिख रही है, मैं सोचता हूँ कि लिख ही दूँ। ठीक, कौन कौन सी ऑटो इम्यून डिजीज के एग्जाम्पल थोड़े और हो जाएंगे तो देखने में अच्छे लगेंगे। ठीक है, यहाँ पर मैं अदर एग्जाम्पल करके लिखवा रहा हूँ। ठीक है, अदर एग्जाम्पल, ये अदर एग्जाम्पल मैंने लिखा है, आप और कुछ मत सोचिएगा, हो सकता है थोड़ा कम विजिबल हो। हीमोलिटिक एनीमिया मैं लिखवा दे रहा हूँ, हीमोलिटिक एनीमिया और सोरिएसिस तो लिख लीजिए, और बहुत ज़्यादा लिखने की ज़रूरत नहीं है। पर्नीसियस एनीमिया भी हो, आप एक काम करिए दोनों लिख लीजिए, पर्नीसियस एनीमिया और हीमोलिटिक एनीमिया दोनों लिख लीजिए। ठीक है, Hemolytic anemia, pernicious anaemia, psoriasis, psoriasis, ठीक है, सोरिएसिस हो गया। विस्टिलिगो, आप इसको कुछ भी पढ़ सकते हैं, मतलब आप अपने हिसाब से, अब हो सकता है हमारे इंग्लिश ग्रामर में कुछ कमी रह गई हो, इसको आप पूरा करिए। चार यार बहुत है, बहुत है चार। और अगर लिखना चाहते हो और लिखवा दें। माइस्थेनिया ग्रेविस है एक, ये भी लिख ही लीजिए, एक काम करिए।
लेकिन देखिए इन सब चीज़ों के बारे में बहुत ज़्यादा बहुत डिटेल में जानने की कोई वैसे ऐसा सच आवश्यकता नहीं। फिर भी आप थोड़ा हो सकते हैं कि जिज्ञासु व्यक्ति हों, जिज्ञासा रखने वाले हों, आपको थोड़ा जानकारी रखने में मज़ा आता हो, तो आपको मैं एक चीज़ बता दूं कि आप इनको गूगल कर लीजिए, ठीक। आप गूगल करिए, क्योंकि देखिए ये एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा, इतना पूछ सकता है ऑटो इम्यून डिजीज आपको दे देगा, चार ऑप्शन दे देगा, टिक लगाने के लिए दे देगा, या ऑटो इम्यून डिजीज के बारे में पूछ सकता है दो लाइन, तो आप लिख सकते हैं एनसीईआरटी में दिए गए, मैंने बता भी दिया, ठीक। लेकिन ये है कि आप अपनी जिज्ञासा को पूर्ण रखने के लिए आप Rheumatoid Arthritis के बारे में मैंने आपको बताया, उंगलियां इस तरीके से तिरछी, आप उसको भी देख लीजिए, अपने गूगल करके देख लीजिए भाई, हर चीज़ आपके यहाँ अवेलेबल है, लेकिन जो चीज़ नहीं पूछी जाएगी मैं ज़्यादा नहीं बता सकता। उसके बाद haemolytic anaemia, pernicious anaemia, psoriasis, vitiligo, myasthenia gravis, ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। तो आप लोग नोट कर लीजिए, एक मिनट के लिए मैं हट जा रहा हूँ। चलिए ठीक, तो आज हम लोग यहीं पर रखते हैं, ठीक। बाकी आगे का लेक्चर हम लोग कल कंप्लीट कर लेंगे। कल हम लोग इम्यूनिटी पूरा एकदम कंप्लीट ही कर लेंगे, फिर इम्यून सिस्टम के बारे में जिक्र नहीं होगा उतना ज़्यादा। उसके बाद हम लोग एड्स, फिर कैंसर, ये सारे चीज़, हर टॉपिक को मैंने सिर्फ एक लेक्चर दिया है, ज़्यादा समय इसलिए नहीं दूंगा, ठीक। धन्यवाद, मिलते हैं कल अगले लेक्चर में।